बॉलिवोड के लेजंडरी आक्टर और कमीडियन जगदीप का 81 साल की उम्र में निधन हो गया है उनका असली नाम सयद इश्टियाक एहमद जाफरी था उनका जन 29 मार्च 1949 को हुआ था चगदीप ने 400 से ज्यादव फिल्मों में काम किया था वे साल 1975 में आई मशूर फिल्म शोले में सूर्मा भुपाली के किरदार से काफीर चर्चा बटोरने में काम्याब रहे थी इसके अलावा फिल्म पुराना मंदिर में मच्छर के किरदार और फिल्म अंदाज अपना अपना में सल्मान खान के पिता के रूल में भी उन्होंने दर्शकों को जबरतस्त मनुरंजन किया था उन्होंने एक फिल्म का निर्टेशन किया था जिसका नाम सूर्मा भुपाली था इस फिल्म में लीड किरदार भी उन्होंने ही खुद अबाया था जगदीप ने फिल्म इंडस्ट्री में अपने करियर की शुरुआत 1951 में आई बी आर चोपडा की फिल्म अफसान ऐसे की थी इस फिल्म में जगदीप ने बतौर बाल कलाकार काम किया था इसके बाद भी उन्होंने कई फिल्मों में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया था जिन में गुरुदत की आर पार बिमल रॉय की दो बीगा जमीन जैसी बहतरीन फिल्में शामिल है फिल्म हम पंची एक डाल के में उनके काम को लोगों ने काफी सराया था और भारत के प्रथम प्रधान मंत्री पंडित जवालाल नेरू ने भी जगदीब की तारिफ की थी जगदीब के बेटे जाविजाफरी और नाविजाफरी भी एंटर्टेन्मेंट इंडस्ट्री से जुड़े रहे हैं